शेर हिंदी और उर्दू में लायन का शब्द है यह जानवर विविध समाजों और संस्कृतियों में महत्वपूर्ण सांस्कृतिक और प्रतीकिय महत्व रखता है खास कर उन भारतिय संस्कृतियों में जहां शब्द शेर महानता, साहस और राजशाही का प्रतीक के रूप में प्रयोग किया जाता है कविता, कहानी और लोक कथाओं में शेर उदात और शानदार प्राणियों के रूप में वर्नित होते है शेरों के बारे में कई मज़ेदार तत्य है शेर एक मात्र ऐसा जानवर है जिसकी गर्दन में एक खास गठिया होती है जिसे मने कहा जाता है शेर की गर्दन में अद्भुत शक्ती होती है जिसकी वजह से वह अपने शिकार को बिना गले के टूकता है शेर रात के समय अधिकतम गति से दोड़ सकता है और उसकी आखें रात के समय में प्रकाश को छान सकती है जिससे वो अपने शिकार को बहतरीन तरीके से ढूंड सकता है शेरों की गर्दन के अंदर कुछ शब्द लटकते हैं, जिसे मेन कहा जाता है, और यह उनकी अद्वितिय आवाज को बढ़ाता है शेरों का जुकना अदालत में उनकी शक्ति और प्रतिरक्षा का प्रतीक होता है इसे शेरी कहा जाता है सामाजिक जीवन शेर गर्भवती स्त्रियों के साथ रहने का अच्छा उदाहरन प्रदान करते हैं परिवार में सामूहिक देखभाल और सहायता के मामले में वे अद्वितिय होते हैं ध्वनी, शेर की गर्जन, जिसे ध्वनी कहा जाता है, कई किलो मीटर तक सुनी जा सकती है इसे वे अपने इलाके के प्रतिसपर्धी को अपने विचार के बारे में सूचित करने के लिए उपयोब करते हैं शेर, जंगल के राजा के रूप में मश्मूर हैं ये व्यापारिक रूप से अत्यम्त महत्वपूर्ण जंगली प्रानी हैं और उनके बारे में कई रोचक तत्य हैं शेर का धारावाहिक उदे, शेरों को धारावाहिक में अत्यधिक प्रसिद्ध किया गया है लेकिन वास्तव में यह सख है कि शेर एक आधिक बार एक दिन में हमला करने के लिए सक्षम होते हैं पेशेवर शिकारी, शेर वास्तव में अत्यंत पेशेवर शिकारी होते हैं शेर वास्तव में विभिन प्रजात्तियों में पाई जाती हैं यहां कुछ प्रमुख शेरों की प्रजात्तियों का उल्लेक है अफरीकी शेर वो यह सबसे प्रसिद्ध शेर प्रजाती है और अफरीका के विभिन भागों में पाई जाती है इनकी पहचान काले में दो खूब सूरत नीले नक्षे होते है सुमात्रन शेर पी निवेशी प्रजाती है और सुमात्रा दूइप में मात्र पाई जाती है इसकी चारों और घने वनों में रहने की वजह से इसका आकार और रंग कम होता है मासाई शेर शेर अफरीका के मासाई मारा और सेरिंगेटी शेत्र में पाया जाता है इसका आकार और रंग अफरीकी शेर की तरह होता है बारबरी शेर यह शेर अफरीका के मध्य और उत्तरी भागों में पाया जाता है इस वीडियो में बस इतना ही